मित्रों, देश में सुशासन के लिए महासंग्राम शुरू हो चुका है और भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास, एक भारत श्रेष्ठ भारत के संकल्प के साथ मिशन सुशासन के लिए अपने चुनावी अभियान का शुभारंभ 26 मार्च से करने जा रही है। 26 मार्च। हमारे प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार श्री नरेंद्र मोदी जी दो सौ पंचानवे संसदीय क्षेत्रों में 185 से ज़्यादा रैलियों को संबोधित करेंगे। 295 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज में 185 से ज़्यादा रैलियों को संबोधित करेंगे। इन रैलियों का को Bharat Vijay रैली के नाम से जाना जाएगा। Bharat Vijay रैली के माध्यम से देश को कांग्रेस के कुशासन से मुक्त कराना और सुशासन से भरपूर सरकार की स्थापना करना लक्ष्य भी होगा और संकल्प भी होगा। इसके अतिरिक्त पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राजनाथ सिंह जी भी लगभग 155 और से 60 रैलियों को अलग-अलग जगहों पे संबोधित करेंगे। पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री लाल कृष्ण आडवाणी जी, हमारी लोकसभा में विपक्ष की नेता श्रीमती सुषमा स्वराज जी, राज्यसभा में विपक्ष के नेता श्री अरुण जेटली जी, डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी, श्री एम वेंकैया नायडू जी, नितिन गडकरी जी, हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज चौहान साहब, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी, राजस्थान की मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे सिंधिया जी, हमारे गोवा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रिकर जी सहित हमारे पार्टी के सभी शीर्ष नेता अलग-अलग लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव अभियान में भागीदारी हिस्सेदारी करेंगे।
सभी आडवाणी जी से लेकर के और सभी राष्ट्रीय नेताओं के कार्यक्रमों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। Bharat Vijay रैली देश के अलग अलग हिस्सों में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हो रही है। और 26 मार्च को 26 मार्च को जम्मू से हमारे प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार श्री नरेंद्र मोदी जी सुशासन के महासंग्राम का शंखनाद करेंगे। उसके अतिरिक्त देश के अलग अलग हिस्सों में रैलियों की योजना, रैलियों के कार्यक्रमों की योजना, ये सारी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बनाई जा रही है। जो Bharat Vijay रैली है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण और कुछ अलग सा दिखने वाला, दिखने वाली योजना बनाई गई है। इन रैलियों के लिए जहां पर पार्टी के सभी कार्यकर्ता लोगों को आमंत्रित करेंगे, लोगों को बुलाएंगे, वहीं श्री नरेंद्र मोदी जी का एक व्यक्तिगत पत्र मतदाताओं के के पास जाएगा, जिसमें कि उनसे इन रैली में भागीदारी और साथ ही साथ इस सुशासन के लिए जो मिशन सुशासन है उसके लिए साथ और सहयोग दोनों की अपील होगी। ये व्यक्तिगत पत्र सभी मतदाताओं के पास जाएगा। उसके अतिरिक्त जिन जिन विधानसभा लोकसभा क्षेत्रों में और राज्यों में ये Bharat Vijay रैली होगी, उसमें जिन राज्यों में कांग्रेस पार्टी या विरोधी दलों की सरकार है, उसकी नाकामियां, उनका कुशासन, उससे संबंधित चार्जशीट भी मतदाताओं तक उस किट के माध्यम से पहुंचेगी। और जिन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए का शासन है, उसकी उप, उनकी उपलब्धियों का लेखा जोखा भी उसके माध्यम से लोगों तक पहुंचाया जाएगा। इन रैलियों में जो एक महत्वपूर्ण है कि जब हम बात करते हैं कि इस सुशासन के महासंग्राम की, तो उसमें लोगों की सीधे भागीदारी। और हमने एक कार्यक्रम शुरू किया था कि एक नोट और एक वोट का, उसको एक तरह से आगे बढ़ाते हुए मोदी फॉर पीएम हुंडी भी उन कार्यक्रमों में रखी जाएगी और जिसमें कि लोगों से सहयोग मांगा जाएगा। उसके अतिरिक्त उसका मैं डिटेल आपको दूंगा भी। उसके अतिरिक्त एक सुझाव पत्र का पेटिका होगी, जिसमें कि उस सुझाव, जो लोगों का सुझाव होगा उस लोकसभा के क्षेत्र का, उस इलाके का, उनके ज़िले का, उनके प्रदेश का या राष्ट्रीय समस्याओं से जुड़ा हुआ, उन सुझावों को सीधे मतदाता उस जो बॉक्स होगा उस बॉक्स में डाल सकते हैं और उसको बाद में हम सभी को इकट्ठा करेंगे और एकत्रित करके केंद्रीय कार्यालय में पूरी उसकी व्यवस्था की गई है। उन सारे सुझावों को हम उसका अध्ययन करेंगे और अध्ययन करने के बाद उसको एक शीट पे उतारेंगे और पार्लियामेंट के समस्याओं से संबंधित एक एक एरिए से, एक एक प्रदेश से जुड़े हुए सवाल, राष्ट्रीय स्तर के जुड़े हुए सवालों को हम जो सरकार हो को हम देंगे ताकि उसका वो समाधान वो तत्काल प्रभाव से कर सकें। इस तरह की एक नमो समाधान विजन फॉर गुड गवर्नेंस, ये एक नरेंद्र मोदी जी देश की सरकार और प्रधानमंत्री बनने के बाद कृषि के क्षेत्र में क्या करने वाले हैं, आर्थिक सवालों पर क्या करने वाले हैं, शिक्षा के क्षेत्र में क्या करने वाले हैं, रोजगार के क्षेत्र में क्या करने वाले हैं, जो ग्रामीण विकास है और ग्रामीण सवालात हैं उसके क्षेत्र में क्या करने वाले हैं, आंतरिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा की जो चुनौतियां हैं उससे उसका क्या संकल्प होगा। और इससे भी महत्वपूर्ण है कि जो सुशासन, गुड गवर्नेंस का जो विजन है, जो सोच है, उसका जो है वो कौन कौन सा बिंदु होगा जो कि लो, लोगों को के बीच में हम लेकर के जाएंगे। इस तरह का वो नमो समाधान पत्र ये होगा जिसमें कि हर सवाल पर नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी की सोच बहुत स्पष्ट तरीके से होगी। जैसे एक होगा कि कम शासन अधिक अधिकार। अब ये शासन से जुड़ा हुआ है। आत्मा गाँव की सुविधा शहर की, यानी गाँव और शहर के बीच की जो दूरियाँ हैं उन दूरियों को ख़त्म किया जाए और गाँव को शहर के तरह से सुविधाएँ मुहैया कराई जाएँ। उसके साथ ही साथ बीज दर बीज अनाज, अधिक अनाज, यानी कि हर बीज जो है उससे अनाज पैदा हो, इसका जो है व्यवस्था इस तरह से जो है लगभग 11 महत्वपूर्ण बिंदु होंगे जिनको कि हम नमो समाधान के माध्यम से लोगों के बीच में ले देंगे और कहेंगे कि ये हमारा सुशासन का संकल्प है और कृषि के बारे में हमारा क्या संकल्प है, रोजगार के बारे में क्या संकल्प है, अर्थनीति के बारे में क्या संकल्प है, आंतरिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हुए सवालों को पर क्या संकल्प है हमारा। ये इसका इस तरह का एक नमो समाधान पत्र होगा। उसके अतिरिक्त इस तरह का ये 11 बिंदु 11 पॉइंट होगा। हम परंपरागत चुनाव तरीके से चुनाव का हमारा जो अभियान है वो तो रहेगा। रैलियाँ हैं, सभाएँ हैं, नुक्कड़ नाटक है, रोड शो है, डोर टू डोर कैंपेन है, ये सारी चीज़ें हमने शुरू कर दी हैं। और भी 26 मार्च के बाद जब हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता पूरे देश भर में चुनाव अभियान की शुरुआत कर देंगे तो और तेज़ी के साथ उसको भी हम एक साथ साइमल्टेनियस शुरू करेंगे। इसके अतिरिक्त जो होता ना डुग्गी पीट करके सूचना देना लोगों को कि आज जो है वो नरेंद्र भाई मोदी की हमारे प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार की सभा इस जगह पर इस इस स्थान पर इतने बजे होने वाली है, राजनाथ सिंह जी की सभा यहाँ होने वाली है, आडवाणी जी की सभा यहाँ होने वाली है, इतने बजे होने वाली है, सुषमा जी या और जो हमारे वरिष्ठ नेता हैं। तो निश्चित तौर से आज social media, electronic media, mobile, ये जो है वो उस डुग्गी का काम कर रहे हैं। तो उसके माध्यम से हम अपनी रैलियों को प्रचारित करेंगे, सूचना देंगे और लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी सुनिश्चित हो सके, उसका हम, उसका भी हम, उसकी व्यवस्था भी हम करेंगे। इस तरह का हमने एक आ, इसकी एक योजना एक बनाई है जिसका कि ये पोस्टर है जो अलग अलग सोशल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और अन्य स्थानों पर भी इस तरह का आपको पार्टी की तरफ से दिखाई पड़ेगा। उसके अतिरिक्त हमने एक आपको इसमें रिलीज़ दी है जिसमें कुछ बिंदु हैं जिनको कि हमने अभी आपको पूरा बताया नहीं है, वो आप इसको एक बार देख लेंगे। इस जो रैलियां हमारी होंगी उन रैलियों की रिकॉर्डिंग और रिकॉर्डिंग के बाद हम उनको उसी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी, उसी संसदीय क्षेत्र के कार्यकर्ताओं और मतदाताओं के बीच में उसकी सीडी देंगे ताकि जो लोग उस रैली में नहीं भी आ सके उन तक नरेंद्र मोदी जी या भारतीय जनता पार्टी के जो और वरिष्ठ नेता हैं उनकी, उनका संदेश पहुंच सके। मुझे इतना ही कहना है। इसमें आपको और कोई प्रश्न है तो इस बारे में हम जो है वो ये निमंत्रण पत्र का जो है वो ये है, वो आपको मिलेगा इसमें किट्स के साथ। इसके अतिरिक्त कई कई जगहों पर जैसे यूपी है, अब यूपी में जो है वो अराजकता और गुंडागर्दी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। उसी प्रकार से जो अन्य कई राज्य हैं जिसमें कई राज्यों से जुड़े हुए सवाल हैं वो भी जो है इसमें होंगे। और यूपीए के ख़िलाफ़ जो एक संक्षिप्त में, वैसे तो हमारी एक कमेटी है जो चार्जशीट बना रही है विस्तार से, लेकिन कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन बिंदुओं के बारे में कि हम लोगों तक उसको पहुंचाएंगे। जी साहब।